Hello friends, welcome to nursing study. तो आज मैं वीडियो बना रही हूँ Hospital के टॉपिक पर, और ये टॉपिक है Fundamental Of Nursing का। तो इसमें हम जानेंगे meaning of hospital, definition of hospital and function of hospital and types of hospital. सभी को हम डिटेल में पढ़ेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं Hospital का मीनिंग, मीन्स Hospital का मतलब क्या है, क्या होता है Hospital। The word hospital is derived from Latin word hospitalize which comes from hospos. तो इसमें बोल रहे हैं कि जो Hospital वर्ड है वो एक लेटिन वर्ड से लिया गया है, हॉस्पिटलाइज से, जो कहाँ से आया, हॉस्पोस। हॉस्पोस एक वर्ड है, वहीं से निकला है हॉस्पिटलाइज। उसका मतलब होता है एक होस्ट। तो कहने का मतलब ये है कि Hospital जो वर्ड है वो एक लेटिन वर्ड हॉस्पोस, जो मेन वर्ड है हॉस्पोस से मिल निकला है हॉस्पिटलाइज, जिसका मतलब है होस्ट। होस्ट मीन्स एक स्थान, एक संस्था या एक घर कह लीजिए। इसके बारे में हम डिटेल में हम पढ़ेंगे आगे। जस्ट अभी आप होस्ट का मीनिंग जानिए कि होस्ट का क्या मतलब होता है। The English word hospital comes from the French word hospital. तो हॉस्पिटलाइज तो फ्रेंच लेटिन वर्ड से निकला था, लेकिन यहाँ पर Hospital कहाँ से निकला है, एक फ्रेंच वर्ड से, हॉस्पिटले। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है इसका, today hospital means an institution in which sick and injured person are cared and treated. लेकिन आजकल Hospital का क्या मतलब है? Hospital आजकल एक इंस्टीट्यूशन बन गया है जहाँ पर बीमार और डिजीज़ वाले पेशेंट्स को ट्रीट किया जाता है, उनकी केयर की जाती है, मीन्स बीमार लोगों का इलाज किया जाता है। नेक्स्ट है इसकी definition. According to W H O, hospital is an integral part of social and medical organisation. Hospital क्या है, एक इसका इंटीग्रल, एक मोस्ट ट्रस्टेड या फिर आप कह लीजिए कि मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है किसका, सोशल एंड मेडिकल ऑर्गेनाइजेशन का। The function which is to provide for population the complete health care both curative and preventive. तो जिसका क्या Function है, जिसका काम, मेन काम क्या है, पूरी जनता को हेल्थ रिलेटेड फैसिलिटी प्रोवाइड करवाना।
Whose out patient service reach out to the family and his home environment, जो कि उसे पेशेंट को जो है पूरी हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइड करना और उसका होमली इन्वायरमेंट, यानी कि उसको किसी पे ऐसे ऐसा फील ना हो कि वो कहीं और बैठकर इलाज करवा रहा है या कहीं पता नहीं कहाँ कौन सी दुनिया में पहुँच गया इलाज करवाने के लिए। तो उसे एक सेफ एंड सेटिस्फाई इन्वायरमेंट दे, देना ही Hospital का काम होता है। नेक्स्ट Definition है इसकी, the hospital is also a centre for the training of health worker and for biosocial researcher. तो Hospital जहाँ पर एक तरह से पेशेंट्स का इलाज भी होता है, लेकिन साथ में वहाँ पर क्या चलता है, ट्रेनिंग भी चलती रहती है। जैसे नर्सेज की ट्रेनिंग होती है, जैसे GNM या B.sc वाले स्टूडेंट्स जो हैं उनकी ट्रेनिंग लगती है, एजुकेशन के साथ साथ ट्रेनिंग भी चलती रहती है। तो क्या है, वो एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशन भी साथ में है और वहाँ पर रिसर्च भी होती रहती है। कोई डिजीज़ आ गई है तो उस पर रिसर्च भी वहाँ पर वो करते रहते हैं कि इस डिजीज़ का कैसे इलाज करना है, वहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स भी चलते रहते हैं। तो साथ में वो क्या है, एक रिसर्च ट्रेनिंग सेंटर भी है। नेक्स्ट Definition है इसकी, according to Stedman medical dictionary, hospital is an institution for the care, cure and treatment of sick and wounded. Means एक इंस्टीट्यूशन है जहाँ पर बीमार लोगों का इलाज किया जाता है, बीमार हो, जख्मी हो तो उनका इलाज किया जाता है। For the study of the disease and, और वो क्या होता है वहाँ पर किसी भी डिजीज़ पर स्टडी की जाती है। मीन्स कि कोई डिजीज़ आ गया, जैसे अब कोई वायरस आ गया तो उस पर रिसर्च की जाती है कि उस पर मेडिकल रिसर्च होती है कि इसको कैसे इसको ठीक करना है। और क्या होता है वहाँ पर डॉक्टर्स की ट्रेनिंग होती है, जो एमबीबीएस कंप्लीट करने के बाद डॉक्टर डॉक्टर्स जाते हैं Hospital में, पहले उनकी ट्रेनिंग की जाती है, फिर वो पेशेंट्स का इलाज करना शुरू कर देते हैं। और नर्स नर्सेज की भी ऐसे ही है, तो उनको स्टडी के दौरान भी ट्रेनिंग दी जाती है और कंप्लीट होने के बाद भी उनको ट्रेनिंग दी जाती है। तो एक तरह से एक क्या है, एक ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भी है Hospital. नेक्स्ट आ जाता है हमारा Function Of Hospital. तो मैंने इसमें आपको सिर्फ पॉइंट्स ही बताए हैं, मैंने इसको एक्सप्लेन नहीं किया है, लेकिन मैं आपको इसमें बताऊंगी कि आपको इसमें लिखना क्या-क्या है। और अगर मैं इसको डिटेल में लिखती तो वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाता, तो मैं आपको आइडिया दे दूंगी कि आपने इसमें क्या-क्या लिखना है, तो आप लिख सकते हैं आराम से। तो नंबर वन पॉइंट है इसका care of sick and injured. जैसे कि पॉइंट ही आपको बता रहा है कि केयर करना है सिक एंड इंजर्ड पीपल की। तो Hospital क्या है, एक मेडिकल इंस्टीट्यूशन है जहाँ पर क्या होता है कि जो पर्सन होते हैं, क्लाइंट्स, क्लाइंट्स मीन्स जो पेशेंट होता है वो सफ़र कर रहा है किसी डिजीज़ से, उसे कोई हेल्थ प्रॉब्लम हुई है, तो वो इलाज कराने के लिए कहाँ जाता है, Hospital में जाता है। तो उसे वहाँ पर पेशेंट की केयर करनी होती है, उसका ध्यान रखना होता है, उसका पूरा ट्रीटमेंट जब तक उसका ट्रीटमेंट चलता है उसकी केयर करनी, उसकी देखभाल करनी, ठीक है।
तो इसी में एक और पॉइंट्स भी आप लिख सकते हैं, जैसे क्लाइंट को जो है ट्रीटमेंट कैसे दी जाएगी उसके अकॉर्डिंग टू उसकी जैसी प्रियोरिटी होगी। जैसे कोई हार्ट अटैक वाला पेशेंट आ जाता है या फिर किसी को चोट लगी वाला पेशेंट आ जाता है, तो सबसे पहले ट्रीटमेंट हम किसे देंगे, हार्ट वाले पेशेंट को देंगे, क्योंकि उसे हार्ट अटैक आया है। तो पहले हम प्रियोरिटी वाइज काम करेंगे, अगर उसकी ज़रूरत ज़्यादा है तो पहले हम उसी को हम ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट हमारा प्रिवेंशन ऑफ डिजीज़। तो प्रिवेंशन ऑफ डिजीज़ में होता है कि आ, सबसे पहले हम उसका डिटेक्शन करते हैं, स्क्रीनिंग करते हैं कि उसे क्या रिस्क हो रहा है, उसको क्या जो है डिजीज़ कॉज कर रही है। जैसे कि इम्यूनाइजेशन शेड्यूल होता है बच्चों के लिए, आप देखते हैं कि बच्चों को पैदा होते ही इम्यूनाइजेशन के जो इंजेक्शन लगने शुरू हो जाते हैं, जो चार से पाँच साल तक चलते हैं, कभी दो महीने, तीन महीने या चार महीने के बीच में जो है लगते रहते हैं। तो क्या है, एक इम्यूनाइजेशन शेड्यूल चल रहा है, यानी कि एक स्क्रीनिंग जो है उस बच्चों की चलती रहती है। नेक्स्ट है प्रमोशन ऑफ हेल्थ। तो इसमें क्या है कि इसमें हेल्थ एजुकेशन दी जाती है कि उसे कैसे न्यूट्री न्यूट्री न्यूट्रिशन से भरा फूड खाना है, और कैसे अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है, कैसे उसको एक्सरसाइज करके अपने हेल्थ को मेंटेन रखना है, उसे रेगुलर चेकअप करवाना है। तो ये सब पॉइंट इसमें आ जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा diagnosis and treatment of disease. तो डायग्नोसिस में क्या होगा, जब भी कोई पेशेंट जो है Hospital में आता है तो सबसे पहले उसका हम डायग्नोस करते हैं कि उसे क्या डिजीज़ हुई है, then फिर उसका हम ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो उसके बाद आ जाता है रिहेबिलिटेशन। रिहेबिलिटेशन में क्या होता है कि जो पेशेंट कि पेशेंट को उसकी पहले वाली अवस्था में वापस लेकर आना, मीन्स जैसे पेशेंट जैसे पहले ठीक था, एकदम प्रॉपर हेल्थ थी उसकी, उसे कोई भी डिजीज़ नहीं था, किसी भी तरह के कोई साइन एंड सिम्टम कुछ नहीं था, हेल्थी पर्सन था, लेकिन जब वो Hospital में आया, किसी इलाज के लिए आया है, तो उसे उसकी पहले वाली हेल्थ में लेके जाना, उसको ओके करके, उसका ट्रीटमेंट करके, उसकी कंडीशन को ठीक करके उसको वापस पहले की कंडीशन में लेके जाना होता है रिहेबिलिटेशन। नेक्स्ट आ जाता है हमारा मेडिकल एजुकेशन। तो मेडिकल एजुकेशन में आता है, तो इसमें होता है कि Hospital जो है वो अटैच होते हैं मेडिकल कॉलेजेस से। जैसे कि आपने देखा होगा B S C, G N M, तो ये हमारे कॉलेजेस हैं, ये अटैच हैं Hospital से। ये जब हमारे ट्रेनिंग पीरियड आता है नर्सिस का, तो वो स्टूडेंट को ट्रेनिंग के लिए Hospital में भेज देते हैं। तो उनका क्या है, टाई अप होता है कॉलेजेस के साथ, तो वो ट्रेनिंग लेने के लिए वहाँ पर जाते हैं, मीन्स उनको मेडिकल एजुकेशन दी दी जाती है वहाँ पर।
तो वहाँ पर वो सीखते हैं कि पेशेंट की केयर कैसे करनी है और उसको इंडिविजुअल जो मेडिकल केयर कैसे प्रोवाइड कर, करवानी है, उनको इमरजेंसी में कैसे डील करनी है। तो ये सब उनको इस मेडिकल ट्रेनिंग के दौरान सब सिखाया जाता है। मीन्स उन्हें एक मेडिकल एजुकेशन प्रोवाइड करवाई जाती है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा मेडिकल नर्सिंग रिसर्च। तो इसमें आ जाएगा कि जैसे नर्सेज जो हैं ट्रेनिंग के लिए Hospital में जाती हैं, वहाँ उन्हें हर तरह के पेशेंट्स मिलते हैं, हर तरह के पेशेंट्स के साथ उन्हें डील करनी होती है, तो उन्हें स्टेप वाइज सब कुछ सिखाया जाता है। वहाँ पर क्या होता है कि रिसर्च भी चलती रहती है कि डिजीज़ कोई आ गई है तो वहाँ उस पर रिसर्च इन्वेस्टिगेशन सब चलता रहता है। तो नर्सेज को पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाती है, उन्हें <clears throat> disease के कोज के बारे में बताया जाता है, डायग्नोज के, ट्रीटमेंट के बारे में भी बताया जाता है, नर्सिंग मैनेजमेंट के बारे में भी बताया जाता है और Hospital के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसके बारे में भी उसे बताया जाता है। ठीक है, वार्ड हो गए, यूनिट हो गए, सारी इन्फॉर्मेशन जो है उसको वहाँ पर ट्रेनिंग के दौरान सब प्रोवाइड करवाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा out patient services. Out patient services में होता है कि जब कोई पेशेंट जो है किसी डिजीज़ के कारण Hospital में आता है तो उसका पूरा प्रोसीजर होता है, लाइक फॉर्म फिलिंग से लेकर उसके ट्रीटमेंट तक पूरा जब कंप्लीट हो जाता है, जब पेशेंट ओके हो जाता है, उसे किसी भी तरह की कोई डिजीज़ नहीं है, उसका ट्रीटमेंट कंप्लीट हो गया है, तो उसको जब डिस्चार्ज किया जाता है, यानी कि जब वो जा रहा है डिस्चार्ज होकर अपने घर जा रहा है, तो उसे बोलते हैं आउट पेशेंट सर्विसेज। उस टाइम पर उसे क्या-क्या बताना है कि आपने ऐसे ऐसे मेडिसिन लेनी है, अब आप ठीक हो, तो पूरा प्रोसीजर जो होगा उसमें आता है out patient services. Next point है इसका in patient services. In patient services में होगा जब पेशेंट Hospital में एंटर करता है, उस दौरान जो प्रोसीजर चलेगा उसका फॉर्म फिलिंग से लेकर उसका ट्रीटमेंट, डायग्नोस, पूरा प्रोसीजर होगा input, sorry, in in patient services में। नेक्स्ट टॉपिक है इसमें classification according to size and bed capacity या फिर साइज ऑफ Hospital, कि बेड में जो है, सॉरी Hospital में जो है बेड के अकॉर्डिंग ही Hospital का जो है साइज़ जो है बताया गया है इसमें। जैसे स्मॉल Hospital हुए, छोटे छोटे जो Hospital होते हैं उसमें बेड कैपेसिटी कितनी होती है, हंड्रेड्स, हंड्रेड या फिर उससे कम होती है। जो स्मॉल हॉस्पिटल्स होते हैं छोटे छोटे, आपने देखे होंगे क्लिनिक्स जिन्हें हम बोलते हैं, तो उसमें बेड कितने होते हैं, हंड्रेड या उससे कम होते हैं। तो मीडियम साइज Hospital उसमें बेड कैपेसिटी होगी one hundred one to three hundred beds. तो जैसे जैसे बेड कैपेसिटी बढ़ती जाती है वैसे वैसे Hospital का साइज़ भी बढ़ता चला जाता है। ठीक है, उसमें जो है, चलो आगे मैं आपको बताऊंगी, अभी जस्ट आप इतना ही जान लीजिए। लार्ज Hospital में कितना होगा, तीन सौ एक से एक हज़ार बेड्स तक हो जाते हैं।
तो इसमें क्या हुआ, बेड का साइज़ इंक्रीज हो गए तो Hospital भी बड़े हो गए हैं। और इसमें क्या होता है कि जो इसमें ट्रीटमेंट जो प्रोवाइड करवाने की फैसिलिटीज़ हैं वो भी बढ़ जाती हैं। तो अलग अलग सेक्शन हो जाते हैं इसमें ट्रीटमेंट के। जैसे हार्ट हार्ट पेशेंट है, उसके हार्ट के ट्रीटमेंट के लिए अलग एरिया बनाया जाएगा, कैंसर वाले पेशेंट के लिए एक अलग एरिया बनाया जाएगा। तो ये क्या है, लार्ज Hospital है। नेक्स्ट है हमारा on the basis of health committee report it is recommended to classify the hospital according to bed strength. तो हमारी जो हेल्थ कमेटी है उसकी रिपोर्ट के अनुसार इन्होंने बोला कि जो बेड की जितनी स्ट्रेंथ होगी Hospital को उसी हिसाब से बनाया जाएगा। ठीक है, टीचिंग Hospital की बेड स्ट्रेंथ कितनी होगी, 500 से ज़्यादा बेड होने चाहिए उसमें, तो वो बना जाएगा टीचिंग Hospital. अगर 500 से कम बेड स्ट्रेंथ होगी, अगर 500 से कम बेड हुए Hospital में, तो उसको टीचिंग का जो है परमिशन नहीं दी जाएगी कि उसे एक टीचिंग Hospital नहीं बनाया जाएगा। तो उसके बाद आता है डिस्ट्रिक्ट Hospital, उसमें बेड कैपेसिटी होनी चाहिए 200 से 300 बेड। तालुक Hospital 50 से 200 बेड्स होने चाहिए। ठीक है, तालुक Hospital वो होते हैं ना जिन्हें हम अपनी बोलते हैं डिस्पेंसरीज बोलते हैं, तो उसमें कितने होते हैं, 50 से 200 बेड्स होते हैं। कम्युनिटी हेल्थ सेंटर CHC, उसमें 30 से 50, एंड प्राइमरी हेल्थ सेंटर में PHC में होते हैं 6 टू 10 बेड होते हैं। नेक्स्ट हमारा पॉइंट है क्लासिफिकेशन अकॉर्डिंग टू ऑनरशिप या फिर कंट्रोल या फिर types of hospital. Means hospital को जो है कौन कंट्रोल कर रहा है, तो Hospital किस किस के अंडर आते हैं, या फिर हम इसे बोलते हैं कि टाइप्स ऑफ क्लिनिक। तो इसमें आते हैं दो तरह के, गवर्नमेंट और public hospital, non government hospital और प्राइवेट Hospital. ठीक है, गवर्नमेंट Hospital में आ जाता है जिसे हमारी सरकार चलाती है, गवर्नमेंट चला रही है, ठीक है, उसे हम पब्लिक Hospital भी बोलते हैं क्योंकि वो आ, सभी लोगों के लिए होता है, कोई भी वहाँ जाकर, एक आम आदमी भी वहाँ जाकर के अपना ट्रीटमेंट करवा सकता है। और नॉन गवर्नमेंट में आ जाता है कि जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स होते हैं, जो प्राइवेट संस्था होती है, उसमें आ जाता है non government hospital, private hospital. तो इसमें फर्स्ट पॉइंट था हमारा गवर्नमेंट एंड पब्लिक Hospital. तो इसमें क्या आते हैं, these are run by the centre और द स्टेट गवर्नमेंट. तो जो किस किसके द्वारा चलाए जाते हैं, हमारे सेंटर गवर्नमेंट के द्वारा चलाए जाते हैं। और local bodies on non commercial lines, means जो लोकल बॉडीज होती हैं मीन्स जो गवर्नमेंट के अंडर आती हैं और these are tax supported means ये टैक्स के द्वारा ही चलाए जाते हैं। जो आपने देखा हो कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को इतना परसेंट टैक्स पे करना पड़ता है या फिर प्राइवेट वालों को भी कुछ उसका परसेंटेज अपनी सैलरी का कुछ परसेंट टैक्स पे करना होता है तो वो सब जो गवर्नमेंट को पे करते हैं टैक्सेस तो उस टैक्स के थ्रू ही टैक्स कुछ परसेंट जो है Hospital में भी लगाती है गवर्नमेंट। तो यहाँ पर वो यही कहना चाह रहा है कि these are tax supported यानी कि वो टैक्स के द्वारा ही चलाया जाता है। They can be general hospital and specialised hospital और बोथ। तो कुछ जो है इसमें जनरल Hospital होते हैं जहाँ पर सभी तरह का इलाज किया जाता है और कुछ होते हैं स्पेशलाइज्ड Hospital मीन्स जो एक पर्टिकुलर किसी डिजीज़ के लिए जो Hospital बनते हैं तो वो होते हैं स्पेशलाइज्ड Hospital. जैसे कैंसर का Hospital होता है वो सिर्फ कैंसर का ट्रीटमेंट ही वहाँ पर होता है तो उसमें आता है स्पेशलाइज्ड Hospital के अंडर। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें non government hospitals. They are supported by the client fee, gift और endowment. Non government hospital are further classified इधर। तो इसमें बताया गया है कि जो नॉन गवर्नमेंट Hospital होते हैं, जब जैसे आपने प्राइवेट Hospital देखे होंगे उसमें क्या होता है कि जो भी ट्रीटमेंट कराता है तो उसको फीस काफ़ी फ़ी पे करनी पड़ती है, तो वो जो फीस जो वो पे करता है वही उसी के द्वारा जो है ये Hospital चलते हैं। जो भी वो गिफ्ट देता है अपनी इच्छा से कुछ भी पैसे दान करता है तो वो उसी से ये सब चलता है। आप गवर्नमेंट Hospital में जाके देखिए किसी भी तरह की आपको पैसे देने की ज़रूरत नहीं होती, वहाँ पर सिर्फ एक स्लिप बनती है, उसी से आप पूरा अपना ट्रीटमेंट करा सकते हैं, किसी भी वार्ड में जाके किसी भी डॉक्टर से आप मिल सकते हैं। लेकिन नॉन गवर्नमेंट में क्या होगा, आपको हर एक चीज़ के लिए फ़ी पे करनी पड़ती है। किसी भी डॉक्टर से कंसल्ट करने के लिए जब भी जितनी बार भी आप कंसल्ट करने जाते हैं तो आपको फ़ी पे करनी पड़ती है। तो उसी से ही जैसे ये प्राइवेट Hospital जो है चलते हैं। तो आगे इन्होंने बोला था ये क्लासीफाइड है इधर प्रोप्रिएटरी और non profit organisation means proprietary hospital are own by individuals, जो क्या है इंडिविजुअल ही चलाए जाते हैं, यानी कि किसी एक पर्टिकुलर पर्सन का होगा या फिर या फिर पार्ट पार्टनरशिप में भी चला सकते हैं, एक या दो या तीन लोग मिलकर जो है उस प्राइवेट Hospital खोल के अपना उसमें अर्निंग करते हैं वो, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, divided in share by the partners, जो भी उनका इनकम होगा तो वो शेयर कर लेंगे उसमें। तो प्राइवेट Hospital में ही आ जाता है volunteer hospitals, private nursing homes hospitals या फिर कॉरपोरेट हॉस्पिटल्स। तो नॉन वॉलेंट्री Hospital किसके द्वारा चलाए जाएंगे, ये पब्लिक या फिर प्राइवेट फंड से ही चलाए जाते हैं। इन्हें हम वॉलेंट्री जो Hospital बोलते हैं, मीन्स जो दान से चलाए जाते हैं, ठीक है। जो प्राइवेट संस्था आपने देखा होगा कि चैरिटीज़ बनी होती हैं, वहाँ पर लोग जाकर दान करते हैं, तो उनके द्वारा ये वॉलेंट्रीज Hospital चलाए जाते हैं। प्राइवेट नर्सिंग होम, ये भी उसी, उसी का ही पार्ट है। They are generally own by an individual doctor. Nursing homes क्या है, जो डॉक्टर एमबीबीएस करने के बाद या एमडी बनने के बाद जो है वो अपना एक क्लिनिक बना लेते हैं और वहाँ पर जो है अपना मतलब वो अपना इंडिविजुअल बनाते हैं, वो किसी के अंडर काम नहीं करते हैं। तो या फिर ये दो से चार डॉक्टर या ग्रुप ऑफ डॉक्टर्स मिलकर वो एक नर्सिंग होम बनाते हैं, ठीक है। तो ये क्या हुआ, एक कमर्शियल बेसिस हुआ, यानी कि उनकी खुद की अर्निंग है ये। Corporate hospital, they are public limited companies formed under the companies act और run on the commercial lines. ये मीन्स एक कॉर्पोरेट Hospital क्या होगा, एक वो अपना एक्ट के अधीन खोलते हैं उसे, यानी कि कंपनी एक्ट के अधीन एक Hospital खोलते हैं जिसे कमर्शियल लाइंस बोलते हैं। They can be इधर जनरल और स्पेशलाइज्ड, या फिर वो दोनों ही हो सकता है, या जनरल भी हो सकता है और स्पेशलाइज्ड Hospital भी हो सकता है। तो नेक्स्ट है Hospital की कैटेगरीज की किस किस टाइप के जो Hospital में जो है, अ, किस टाइप के बने होते हैं। तो इसमें आता है टीचिंग कम रिसर्च Hospital. तो इसमें क्या होता है, the primary objective is training of doctor and research. तो इसमें, अ, इसका बेस क्या है, वो क्या करवाते हैं, वो ट्रेनिंग देते हैं, डॉक्टर, डॉक्टर्स को ट्रेनिंग देते हैं और स्पेशली वो रिसर्च के लिए ही बने होते हैं। Health care is secondary, means उनका जो हेल्थ केयर है, मतलब लोगों को जो उनका इलाज करना उनका सेकेंडरी ऑप्शन होता है, लेकिन उनका मेन पर्पस क्या होता है, डॉक्टरों को ट्रेनिंग देना या फिर किसी पर्टिकुलर डिजीज़ पर रिसर्च करना, ठीक है। जैसे मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल्स होते हैं, वहाँ पर क्या होती है, स्टडीज़ भी होती हैं और ट्रीटमेंट भी होते हैं, लेकिन उनका मेन पर्पस क्या होता है, सिर्फ ट्रेनिंग देना। नेक्स्ट आ जाता है general hospital. This hospital offer treatment for common disease. तो इसमें क्या करते हैं कि वो कॉमन डिजीज़ को जो है ट्रीटमेंट प्रोवाइड करवाया जाता है। कॉमन डिजीज़ मीन्स जो भी कोल्ड कफ जो हो जाता है, नॉर्मली सीजन चेंज हो जाता है तो हो जाता है पर्सन को, तो वहाँ पर जो लोग आराम से जाकर अपना ट्रीटमेंट करा सकते हैं। The main objective is to provide medical care whereas teaching is secondary. Means उसका मेन पर्पस क्या होता है कि लोगों का इलाज करना। तो टीचिंग वाले में क्या था कि वो उनका मेन पर्पस क्या था कि वो सिर्फ टीचिंग ही प्रोवाइड करवाते हैं, लोगों का इलाज करना उसका उनका सेकंड पार्ट था, मतलब उनका मेन फोकस उस पर नहीं था। लेकिन जनरल Hospital में क्या है, उनका मेन फोकस ही लोगों का इलाज करना होता है, ठीक। नेक्स्ट पॉइंट इसका स्पेशलाइज्ड Hospital. स्पेशलाइज्ड Hospital में जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि उसमें पर्टिकुलर किसी डिजीज़ का, अ, इलाज के लिए वो Hospital बने होते हैं। जैसे हार्ट पेशेंट हो गया, अ, कैंसर के पेशेंट्स हो गए, तो उनका ही इलाज इन Hospital में किया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है आइसोलेशन Hospital.
This is hospital in which client requiring isolation और client suffering from communicable disease. तो आइसोलेशन तो वर्ड आपने वैसे ही आजकल बहुत सुना होगा। तो आइसोलेशन का मीन्स एक तरह से पेशेंट को अलग कर देना, अलग थलग रखना, मीन्स कुछ दिनों के लिए उसको पेशेंट को अलग कर देना, दूरी बना के रखना। तो जैसे कम्युनिकेबल डिजीज़ आपने सुना होगा, कोविड नाइन्टीन, उसमें क्या करते हैं, पेशेंट को आइसोलेट कर देते हैं कि वो वो डिजीज़ किसी और को ना लगे, इसलिए उसको अलग कर दिया जाता है। Next is rural hospital are both located in the rural area. यह कहाँ पर रूरल Hospital कहाँ होते हैं, गाँव वाले, गाँव कस्बों में जो है वहाँ पर मिलते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि दो या दो से ज़्यादा डॉक्टर्स अवेलेबल नहीं होते हैं, फिर भी ये वहाँ पर डॉक्टर मिलते हैं और ट्रीटमेंट प्रोवाइड करते हैं पेशेंट्स को, और इन पेशेंट अकोमोडेशन भी मिलती है वहाँ पर, और मेडिकल नर्सिंग केयर भी सब प्रोवाइड करवाया जाता है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही guys. Thank you for watching guys.